नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम है नील और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही खास वीडियो। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप DelhiUniversity से रेगुलर या फिर NCWEB से आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है, Tentative Examination Form, उसके लिए आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना होगा वो इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया जाएगा। तो दोस्तों आपके टीचर्स ने आपके साथ में एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए एक लिंक आपके साथ शेयर किया होगा। अगर उन्होंने लिंक आपके साथ शेयर नहीं किया है तो आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये Tentative Examination Form फिल करने के बाद आपको मैं ये भी बताऊंगा कि एग्जामिनेशन फॉर्म की जो फीस होगी वो आपको कैसे पे करनी है वो भी बताया जाएगा आपको। तो वीडियो में आप पूरी तरह से बने रहिएगा। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है या फिर आप इसे लैपटॉप में भी ओपन कर सकते हैं। ये लिंक ओपन करना है आपको गूगल क्रोम ओपन करने के बाद। उसके बाद में आपको यहाँ पे अपना कॉलेज नेम में आप यहाँ पर कॉलेज सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका कॉलेज है। और ये सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे एग्ज़ाम रोल नंबर अपना मेंशन करेंगे, स्टूडेंट नेम में अपना नाम आप एंटर करेंगे, डेट ऑफ बर्थ में आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप वो यहाँ पे एंटर कर लेंगे। रजिस्टर्ड ईमेल आईडी में जो भी आपने कॉलेज में अपना ईमेल आईडी रजिस्टर्ड कराया हुआ है वो आप यहाँ पे फिल कर लेंगे। ये डिटेल्स जब आप फिल कर देंगे उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, मतलब कि वो डिटेल्स डालने के बाद में आप लॉगिन हो जाएंगे। और ये देखिए यहाँ पे लॉग आउट का कुछ इस तरह का आपको ऑप्शन दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आएगा होम का और एडिट मॉडिफाई एग्जाम फॉर्म और इम्पोर्टेंट लिंक। उसके बाद में आपको यहाँ पे ये बीच वाला जो ऑप्शन आपको दिख रहा है मॉडिफाई एग्जाम फॉर्म, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जो भी आपने पिछले एग्जामिनेशन फॉर्म में आपने कुछ डिटेल्स आपने शेयर की थी उसके बेसिस पे कुछ डिटेल्स यहाँ पे आ जाएंगी और आपको जो कुछ डिटेल्स जो हैं आपको यहाँ पे फिल करनी होंगी। जैसे कि एनरोलमेंट नंबर है, अगर आपके पास अपना एनरोलमेंट नंबर है तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप यहाँ पे एन ए फिल कर देंगे। तो मैं यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर फिल कर देता हूँ और फिल करने के बाद में आप यहाँ पे पेज को स्क्रॉल करके आप नीचे की तरफ आ जाएंगे और इसके बाद में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जो टेस्ट है वो आप हिंदी में अगर चाहते हैं तो आप इसको यस कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप उसे नो भी कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पे क्या करना है, पार्ट ऑफ पेपर में जो आपका सेमेस्टर है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि ये फर्स्ट सेमेस्टर है इस स्टूडेंट का, तो हम यहाँ पे फर्स्ट सेलेक्ट कर देते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे सेमेस्टर कौन सा है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद पेपर टाइप में हम यहाँ पे पेपर टाइप में वो सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमारे कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं कोर के, कुछ होते हैं ए ई सी सी के। तो जैसे कि हम सबसे पहले ए ई सी सी वाले जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे ऐड ऑन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये आपको इस पर क्लिक क्यों करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे क्या होगा, जब आप ऐड पेज पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जाके अपना सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करना है। मैं अभी करके दिखाता हूँ आपको। मान लीजिए अभी मैंने जो सब्जेक्ट्स लिए हुए हैं, ठीक है, जो मैं एग्ज़ाम दूंगा, तो यहाँ पे मुझे सेलेक्ट कर लेना है, उसका कोड आपको जो है मैच करना है कि आपने, जैसे मान लीजिए मुझे इंग्लिश का सब्जेक्ट जो है यहाँ पे ऐड ऑन करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले इस मेरे पास में जो भी इंग्लिश सब्जेक्ट होगा उसका मैं कोड मैच करूँगा। जैसे कि मेरे पास में इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है उसका कोड है seven two zero three two eight zero one. तो ये सबसे पहले वाला जो आपको दिखाई दे रहा है seven two zero three two eight zero one, ठीक है, इंग्लिश ए ये है, ये पेपर कोड होता है, ये हमें मैच करना है ताकि हम गलती से कोई दूसरा जो है इंग्लिश का सब्जेक्ट सेलेक्ट ना कर लें, तो हमें फिर पेपर में उस टाइम पे प्रॉब्लम आ सकती है। उसके बाद में ये इस पर क्लिक किया, उसके बाद ऐड पेपर्स पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में अब जो दूसरा सब्जेक्ट है वो मान लीजिए कोर का है, तो हम कोर पे जाएंगे और उसके बाद में यहाँ पे सब्जेक्ट्स पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में हम अपने सेकंड सब्जेक्ट का जो है पेपर कोड चेक करेंगे। जैसे कि सेकंड कोड है हमारा हिंदी का five two zero five one triple two, यहाँ पे हिंदी वाले में जाएंगे five two zero five one triple two और ये कोर हिंदी बी है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ऐड पेपर्स पे क्लिक कर देंगे। ये दो सब्जेक्ट ऐड हो गए। उसके बाद में कोर का जो थर्ड सब्जेक्ट है वो हमारा है बिजनेस लॉ का। इसका मैं एक बार पेपर कोड चेक कर लेता हूँ। बिजनेस लॉ का five two four double one two zero one, हम इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ऐड पेपर्स पे क्लिक कर देंगे। इसी तरह से ये भी ऐड हो गया। अब उसके बाद में सब्जेक्ट आता है हमारा बिजनेस मैथमेटिक्स एंड स्टैटिक्स और उसके बाद में इसका पेपर कोड है five two four double one two zero two. तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे पेपर नेम पे और यहाँ पे नीचे आके बिजनेस मैथमेटिक्स वाले पे ये पेपर कोड है, इस पे क्लिक करेंगे, ऐड पेपर्स पे क्लिक कर देंगे।
ये ऐड हो चुका है। ऐड होने के बाद में आपको एक बार फिर दोबारा से अपने ये जो पेपर कोड हैं और सब्जेक्ट है वो एक बार मैच ज़रूर कर लेना है, ताकि आपसे कोई गलती ना हो कि आपने यहाँ पे इतने सारे सब्जेक्ट्स में से कोई गलती से आपने दूसरे कोड का अगर पेपर आपने यहाँ पे ऐड कर दिया है तो आप यहाँ से डिलीट कर देंगे और उसके बाद दोबारा से यहाँ पे जो भी आपका करेक्शन है वो जाके आप यहाँ पे करेंगे और फिर ऐड कर देंगे, वो ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। मैंने पेपर कोड्स को मैच कर लिया है, ठीक है, और उसके बाद में हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। चेक बॉक्स बना होगा यहाँ पे नीचे, ठीक है, जो कंसेंट है, मतलब कि जो, जो हमने जो फिल यहाँ पे डिटेल्स की हैं, ठीक है, वो सभी ठीक हैं, तो हम इसे सहमति दे देते हैं क्लिक करके, और उसके बाद में फाइनल सेव एंड सबमिट पे हम क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद ये हमें इस पेज पे लेके आ जाएगा और आप इसका प्रिंट भी ले सकते हैं और प्रिंट अपने पास में आपको रखना है सेव। प्रिंट लेने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करना है। जब आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद में सेव एज पीडीएफ और उसके बाद यहाँ पे सेव पे हम क्लिक कर लेंगे और उसके बाद में आप यहाँ पे इसका रीनेम टाइप कर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे रीनेम टाइप कर लेता हूँ। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे कुछ एग्जामिनेशन फॉर्म जो है फिल करके सेव किए हुए हैं, तो यहाँ पे मैं आज की डेट के हिसाब से सेव कर देता हूँ इसको डेस्कटॉप पे और ये सेव हो गया। ठीक है, इतना करने के बाद में अब हमारा सेकंड स्टेप आता है फ़ीस का, कि हमें फ़ीस कैसे फिल करनी है। ठीक है, तो दोस्तों आपको बता दूं मेरे पास में ये लिंक है। ठीक है, ये लिंक आपके टीचर से आपको लेना है। ठीक है, वो टीचर्स आपको, आपके जो भी टीचर्स हैं वो आपको शेयर कर देंगे। ठीक है, या फिर आपको ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आपको इस वाले आपको पोर्टल पे आ जाना है, ओपन कर लेना है गूगल क्रोम में लिंक को। ओपन करने के बाद में आपको अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करना है, जो भी आपने वहाँ पे दिया हुआ है कॉलेज में। ठीक है, तो यहाँ पे हम रजिस्टर्ड ईमेल आईडी डाल लेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पे नीचे कैप्चा जो है फिल करेंगे। तो इसे फिल कर लेते हैं सबसे पहले। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे रजिस्टर्ड ईमेल आईडी एंटर कर लिया है और नीचे कैप्चा भी मैंने मेंशन कर लिया है और उसके बाद हम लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उस पर आपको छः डिजिट का एक ओटीपी कोड गया होगा, तो वो ओटीपी कोड आपको चेक कर लेना है और आपको यहाँ पे एंटर करना है, तभी आप लॉगिन कर पाएंगे। तो मैं चेक कर लेता हूँ OTP code mail ID open करके। तो ओटीपी कोड मेरे पास में आ चुका है। ओटीपी कोड है four three five three Four three five three one seven. तो हम यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। इन केस अगर आपके पास में ओटीपी कोड नहीं आ रहा है तो आप रीसेंड कर लेंगे और वो ओटीपी कोड आ जाएगा आपके पास। अगर आ गया है तो आप लॉगिन पे क्लिक कर देंगे एंटर करने के बाद, और उसके बाद ये लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें कि आपको यहाँ पे प्रोफाइल का आइकन बना हुआ दिखेगा और नीचे फ़ी का आएगा। तो हमें फ़ीस पे करनी है तो हम फ़ी पे क्लिक कर लेंगे और फ़ी पे क्लिक करने के बाद लिस्ट ऑफ सर्विसेज पे हम क्लिक करेंगे। लिस्ट ऑफ सर्विसेज पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, पीएचडी का, ठीक है, और इसके अलावा लाइब्रेरी का दिखेगा, टेस्ट का दिखेगा। और यहाँ पे जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए आपको NCWEB 2018 का ये दिखेगा, नोट सेट लिखा होगा जिसपे, और उसके बाद एक और लिखा होगा आईडी कार्ड, I card का फीस लिखा होगा। आपको यहाँ पे सबसे नीचे जो लिखा है ना छः सौ दस रुपये, और अपना यहाँ पे आपको सेमेस्टर चेक कर लेना है, जैसे कि मैंने सेकंड सेमेस्टर का किया था, सेकंड का। और यहाँ पे देखिए डेट भी लिखा हुआ है ट्वेंटी नाइन को मैंने जो है ये फॉर्म पहले ही फिल कर लिया था कल तो, और उसके बाद में इसकी इकतीस तारीख की ड्यू डेट है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, एग्जामिनेशन फ़ी यहाँ पे चेक कर लेना है, आपको गलती मत कीजिएगा। सबसे लास्ट वाला एग्जामिनेशन फ़ी जो लिखा है इसके सामने देखिएगा छः सौ दस रुपये हमें पे करने हैं और पे फ़ी पे हम क्लिक कर देंगे। पे फी पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे उसके बाद में आपकी डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी, ठीक है, कि टोटल अमाउंट कितना है, आपका मोबाइल नंबर क्या है, आपका ईमेल आईडी क्या है, नाम क्या है, और उसके बाद में पे नाउ पे हम क्लिक कर देंगे। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद ये आपको इस पोर्टल पे ले आएगा इजी पे पे, और उसके बाद में यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप नेट बैंकिंग से पे करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड से या क्रेडिट कार्ड से। तो सिंपली मैं डेबिट कार्ड सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद में यहाँ पे हमें क्या करना है, ईमेल आईडी आप डाल सकते हो अगर आप चाहते हो कि, और पेयर का नेम आप डाल सकते हैं, ऑप्शनल है ये, इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नाम एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो है डिटेल्स में पेयर नेम डाल दिया, ईमेल आईडी डाल दिया। उसके बाद में प्रोसीड नाउ पे हम क्लिक कर लेंगे। प्रोसीड नाउ पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको कार्ड होल्डर नेम में आपको कार्ड होल्डर का नाम डाल देना है, जिसका जो कार्ड है, ठीक है, उसका नाम आ जाएगा। और उसके बाद में कार्ड नंबर में आप अपने एटीएम कार्ड के जो बीच में सोलह अंक लिखे होते हैं वो कार्ड नंबर होता है, वो यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद में एक्स एक्सपायरी डेट डालेंगे एटीएम कार्ड का, और एक्सपायरी डेट का ईयर डालेंगे, और एटीएम कार्ड के बैक साइड में पीछे जो सफ़ेद पट्टी होती है उसके सामने तीन अंक लिखे होते हैं, लास्ट के तीन अंक आप यहाँ पे एंटर करेंगे सीवीवी कोड। तो मैं यहाँ पे डिटेल्स फिल कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे डिटेल्स फिल कर ली हैं। उसके बाद में मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा और इस पे नो थैंक्स पे क्लिक कर देंगे। और कंटिन्यू पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको बैंक की तरफ से जो भी आपने एटीएम कार्ड की डिटेल्स डाली होंगी, आपको बैंक की तरफ से ओटीपी कोड आ जाएगा। तो आप वेट कर लेंगे ओटीपी कोड का, और जैसे ही आपके पास ओटीपी कोड आएगा आप यहाँ पर ओटीपी कोड एंटर कर लेंगे। तो मैं ओटीपी कोड चेक कर लेता हूँ अपने पास में कि ओटीपी कोड क्या आया हुआ है। तो दोस्तों मेरे पास में ओटीपी कोड आ चुका है, मैं यहाँ पे ओटीपी कोड एंटर कर देता हूँ और ओटीपी कोड एंटर करने के बाद हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और यहाँ पे ये जो पेमेंट है अभी फेल्ड आ रही है, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। सॉरी, यहाँ पे ये बता रहा है जो इन्फॉर्मेशन है वो सबमिट नॉट सिक्योर दिखा रहा है, लेकिन हम सेंड एनीवे कर देंगे और उसके बाद में ये जो पेमेंट है यहाँ पे हमारी हो जाएगी सेंड एनीवे पे क्लिक करने के बाद में। और हमें यहाँ पे चेक भी कर लेना है। चेक कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। Unable to save payment details, और आपको आपको यहाँ पे माई पेमेंट्स पे क्लिक करेंगे और माई पेमेंट्स पे क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ पे आपका जो है पेड लिखा आ जाएगा और आप इस पे रिसिप्ट पे क्लिक करेंगे और रिसिप्ट पे क्लिक करने के बाद में ये रिसिप्ट आपके सामने आ जाएगी और आप इस रिसिप्ट को सेव कर लेंगे, ठीक है। और सेव कैसे करना है आपको यहाँ पे क्लिक करेंगे आप और उसके बाद में फिर रिसिप्ट ये डेस्कटॉप पे मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। तो ये दोस्तों मेरे पास में रिसिप्ट आ चुकी है। आपको भी इसी तरह से आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के बाद फ़ीस आपको पे कर लेनी है। और अगर फिर भी आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है पेमेंट करने में या फिर आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने में, तो आप दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए इतना ही, अभी के लिए बाय बाय।